रिशी हनीमून जाने से कर देगा इनकार और फार देगा फ्लाइट की टिकेट्स और करिश्मा बुआ देगी लक्षमी को सजा और आएगी रिशी के असली सचे लक्षमी के सामने और बहुत पूरी खबर है जिससे सुनकर आप पूरी तरह से हिल जाएंगे और वो तो बहुत पूरी खबर क्या होगी ये सब हम आपको बताएंगे इस वीडियो में लक्षमी ने नेहा को बचाने के लिए हर गुम हो जाने का इल्जाम अपने आप पर ले लेने की वज़े से करिश्मा बुआ लक्षमी को सबसे घिनोनी सजा देगी और सजा देती हुई कायेगी कि महमान भगवान का रूप होता है और तुमने महमानों को नारास किया है जिस वज़े से तुम्हें मंदिर में जाकर महमान के सारे जूते चपलों को उठा कर साइट पर रखना होगा जिससे सुनकर रिशी लक्षमी का साथ दे रहा है ऐसा दिखावा करेगा और बुआ को कहेगा कि ऐसा नहीं करेगी वो जिससे सुनकर बुआ रिशी को चुप करा देगी और रिशी आगे कुछ बोलने ही पाएगा और तबी उसी वक्त होगी रिशी की मा के बाप की वापसी यानि की रिशी के नाना की वापसी जिससे देखकर रिशी की मा के पैरो तले जमीन खिसक जाएगीisz और घर में हार की वज़े से तमाशा ख़ड़ा होने की वज़े से रिशी के नाना को कापी पड़ा शौक लगीगा जिस वज़े से नाना के आने के बाद रिशी की मा सभी को मुझ दिखाए की रसम continue करने के लिए कहेगी लेकिन सबसे पड़े रास का खुलासा होगा कि रिशी हनीमून की टिकेट तब फाड़ेगा और हनीमून जाने से इनकार तब करेगा जब रिशी के नाना रिशी से पुझेंगे कि तुम दोनों कल हनीमून के लिए जा रहे होना तब रिशी गुसे से सबी के सामने चिला कर कह देगा कि मुझे नहीं जाना हनीमून और ये गुसे से कहकर रिशी वहाँ से चला जाएगा और लक्ष्मी को काफी बड़ा शौक लगेगा और लेकिन रिशी के असली सचाय और रिशी का असली चेहरा लक्षमी के सामने तब आईगा जब आगे आने वले एपिसोड में दूसरे दिन जब रिशी के पापा फ्लाइट की टिकेट्स रिशी को देने के लिए जाएंगे और रिशी को काएंगे कि ये लो तुमारी फ्लाइट की टिकेट्स और लक्षमी के साथ जाओ ऑस्ट्रेलिया हनीमून के लिए तब रिशी काफी गुसे से वो दो टिकेट्स ले लेगा और उस टिकेट को फार देगा और गुसे से कायेगा कि मैं लक्षमी से प्यार नहीं करता और उसके साथ तो हनीमून तो हर्गिस नहीं और ये सब रिशी के मूँ से अचानक से पीछे से और कोई नहीं पल कि लक्षमी सुन लेगी और लक्षमी के प्यारों तले जमीन खिसक जाएगी और लक्षमी को पता च पूरा पायो डेटा निकालेगी जिससे लक्षमी को रिशी की वो सच्चे पता चलेगी जिससे लक्षमी के रौंग टे खड़े हो जाएंगे क्योंकि लक्ष्मी को पता चलेगा कि रिशी सिग्रेट पिता है तारू पिता है और जो भी दुनिया के सारे नशे है वो सारे नशे करता है और रिशी के अंदर सारी बुराईया है और रिशी ने उनके माता पिता की प्रॉपर्टीस के लिए उसके साथ शादी की है इसी वध क्या है यह सब हमें कॉमेंट में जरूर बताएं और आप प्लीस इस विडियो को लाइक शेयर और हमाई चैन को सब्काइब करें